दर्शन के क्षेत्र में आज हम दर्शन के तीसरे क्षेत्र नीति मीमांसा की बात करेंगे। तत्व मीमांसा, जैसा कि हम उस वीडियो में चर्चा कर चुके हैं कि मूल तत्व की बात करता है, मूल तत्व के स्वरूप की बात करता है, वो चेतन है, अचेतन है, जड़ है, भौतिक है, या उसकी संख्या कितनी है, एक है, दो है, अनेक है। फिर हमने ज्ञान मीमांसा में यह बात की कि क्या उस मूल तत्व का ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है, क्या ऐसा कोई साधन है ज्ञान प्राप्ति का जिससे हम उस मूल तत्व को जान सकें। नीति मीमांसा में यह प्रश्न उठता है कि वो मूल जो तत्व है, जैसे हम अलौकिक सत्ता कहते हैं, वो हमारे जीवन को कैसे प्रभावित करता है। क्योंकि परम तत्व को तो अलौकिक माना जाता है, वो इस लोक की सत्ता नहीं है, वो अलौकिक है, और हम हैं लौकिक, इस संसार की वस्तु है, इस संसार की सत्ता है। तो वो हमारे जीवन को कैसे प्रभावित करता है? क्या हम उसे जान सकते हैं? क्या हम उसे प्राप्त कर सकते हैं? क्योंकि हम तो लौकिक सत्ता हैं। क्या लौकिक सत्ता अलौकिक सत्ता को प्राप्त कर सकती है? हम इस संसार में, इस जगत में रहते हैं और हम एक सांसारिक जीवन जीते हैं, इस संसार के नियमों के अनुसार चलते हैं, संसार के और लोगों के साथ अपने जीवन को यापन करते हैं। किंतु क्या हम ऐसे ही फेंक दिए गए हैं या हमारे जीवन का कोई लक्ष्य है, कोई उद्देश्य है? नीति मीमांसा उसी लक्ष्य और उसी उद्देश्य की खोज करना चाहता है, क्योंकि ये बात तो स्पष्ट है कि जीवन आना और जाना है, आवागमन जिसे हम कहें। कोई भी व्यक्ति यहाँ स्थायी रूप से नहीं रहता, कुछ भी नहीं रहता। कोई थोड़े कम समय के लिए रहता है, कोई थोड़े अधिक समय के लिए रहता है, लेकिन यह निश्चित है कि सभी को एक न एक दिन जाना है, इस संसार को छोड़ना ही है। तो जब हम इस संसार को छोड़ेंगे तो व्यक्ति कहाँ जाता है? ये बड़ा ही एक आध्यात्मिक प्रश्न हो सकता है, किसी के लिए, किसी के लिए कुछ नहीं। तो क्या ये जो जीवन मरण की यात्रा अनंत कालों से चली आ रही है, क्या इसका कोई विराम है? क्या कहीं पे जाकर ये समाप्त होगा? क्या हम किसी लक्ष्य तक, किसी गंतव्य तक पहुंच सकते हैं? और यदि पहुंच सकते हैं तो क्या उसका कोई एक भिन्न मार्ग है? क्या उसका कोई एक विशिष्ट मार्ग है? क्या हम बार-बार किसी एक ही गलती को करते हुए बार-बार आवागमन में फंसे हुए हैं, या किसी विशेष मार्ग को हमें चुनना पड़ेगा जिस पे हम चल के उस लक्ष्य को प्राप्त कर सकें?
फिर नीति मीमांसा ये मानती है कि चूँकि हम इस संसार में तो हैं ही तो अब इस संसार में किस प्रकार जीवन व्यतीत करें? हमारा आचरण कैसा होना चाहिए? लोगों के साथ हमारा व्यवहार कैसा होना चाहिए? इसमें भी नीति मीमांसा हमारी सहायता करता है। कौन सा आचरण जो है वो सद है? कौन सा जो आचरण है वो बुरा है? कौन से सद्गुण है? कौन से दुर्गुण है? हम ये कैसे ज्ञात करें? इनका भेद हमें कैसे ज्ञात हो? उचित, अनुचित, शुभ, अशुभ, कर्म, अकर्म का निर्णय कौन करे? किस प्रकार से करें और कैसे करें? उसका मापदंड क्या हो? तो इन सारे जो बड़े प्रश्नों की बात हम कर रहे हैं, इन सभी प्रश्नों का जो संबंध है, वो नीति मीमांसा से है, वो Ethics से है। नीति मीमांसा कुछ लोग मूल्य मीमांसा भी कहते हैं, क्योंकि यह हमारे जीवन के मूल्यों को निर्धारित करता है कि हम किन मूल्यों पर इस जीवन को जिए, किन मूल्यों के आधार पर हम लोगों के साथ व्यवहार करें, आचरण करें, किन मूल्यों के आधार पर जीवन की श्रेष्ठता और निम्नता को प्रेरित करें, स्पष्ट करें। एक लाइन खींचने की भाई इधर के जो कार्य है वो ठीक है, उधर के जो कार्य है वो ठीक नहीं है। तो इस प्रकार से नीति मीमांसा में आचार के नियमों और मूल्यों दोनों पर विचार किया जाता है। हमें आचरण कैसा करना चाहिए और जीवन के जो मूल्य हैं वो कौन से होने चाहिए, इन सभी का निर्धारण नीति मीमांसा के अंतर्गत आता है।